हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube में। तो आज मैं आप लोगों के लिए क्लास नाइन्थ की मैथ से एक्सरसाइज 1.3 का क्वेश्चन नंबर 5 लेकर के आया हूँ। ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो आप वीडियो को ध्यान से देखिए, अंत तक देखिए। वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों को भी शेयर कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है question number 5, what can the maximum number of digits be in the repeating block of digits in the decimal expansion of one upon seventeen, perform the division to check your answer. देखो यहाँ पर आपको एक रेशनल नंबर दिया गया है वन अपान सेवनटीन, उसे डिवाइड करना है और डिवाइड करने के बाद उसका जो डेसिमल एक्सपेंशन आएगा उसमें ये बताना है कि कितने डिजिट रिपीट होंगे जो उसका डेसिमल एक्सपेंशन है, मींस जो क्वोशेंट में डेसिमल के आंसर आएंगे। तो इसके लिए तो हमें सबसे पहले डिवीजन करना पड़ेगा। तो चलिए शुरू करते हैं यहाँ पे solution. Let's divide, let's divide 1 over 17, we get। अब जब डिवीजन करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, देखो ये हमारा डिवीजन वाला बॉक्स है, ये हमारा डिवाइजर है 17, डिविडेंड है 1, और इधर हम क्वोशेंट को राइट करेंगे, ठीक है। ये वाली लाइन थोड़ा और बड़ा कर लेते हैं क्योंकि नंबर ऑफ डिजिट्स हमारे पास ज्यादा आएंगे। सबसे पहले जब डिवीजन करेंगे तो ये छोटा है, इसके लिए हम यहाँ पर लगाएंगे डेसिमल, और डेसिमल लगाते ही यहाँ पर जीरो क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। अब 17 का टेबल हम जीरो टाइम्स पढ़ेंगे तो यहाँ पर जीरो जीरो हो जाएगा और सब्ट्रैक्शन करने के बाद में हमें 10 मिलेगा वापस से। डेसिमल की वजह से हर एक स्टेप में एक एक जीरो बढ़ता जाएगा, तो जैसे यहाँ पर 10 है तो एक जीरो और बढ़ जाएगा, 100 हो जाएगा। अभी 17 का टेबल हम 5 टाइम्स पढ़ सकते हैं, 17 फाइव जा 85, सब्ट्रैक्शन करने के बाद में 10 माइनस फाइव फाइव और 9 माइनस एट वन, फिफ्टीन मिलेगा हमें। डेसिमल की वजह से एक जीरो बढ़ता जाएगा। 17 नाइन जा 153 मोर हो जाएगा, तो 17 एट जा पढ़ेंगे, 17 एट जा कितना हो जाएगा 136, 10 माइनस सिक्स फोर और 4 माइनस थ्री वन, वन फोर्टी हो जाएगा। अगेन 8 टाइम्स पढ़ेंगे तो 17 एट जा 136, सिक्स, अ, टेन माइनस सिक्स फोर और ये हो जाएगा हमारा जीरो बढ़ जाएगा, 40 हो जाएगा। तो 17 थ्री जा 51 जो कि ज़्यादा हो जाएगा, तो यहाँ पर 17 टू जा ले जाएंगे, 17 टू जा 34। तो इसको माइनस करेंगे तो 10 माइनस फोर सिक्स और इधर तो कुछ नहीं बचेगा, डेसिमल की वजह से 60 हो जाएगा। 17 थ्री जा 51, 17 फोर जा 68, तो 17 थ्री जा ले जाएंगे, 17 थ्री जा 51, 60 माइनस 51 कितना हो जाएगा, 9 रिमेन हो जाएगा, डेसिमल की वजह से क्या हो जाएगा, 90 हो जाएगा। सो 17 फाइव जा 85, सब्ट्रैक्शन करेंगे तो हमें फाइव मिलेगा, डेसिमल लगाएँगे फिफ्टी हो जाएगा। सेवनटीन थ्री जा फिफ्टी वन ज़्यादा हो जाएगा तो सेवनटीन टू जा ले जाएँगे, सेवनटीन टू जा थर्टी फोर। देखो यहाँ पर सब्ट्रैक्शन करेंगे, ten minus four six, four minus three one, sixteen हुआ, ज़ीरो और लगाएँगे तो क्या हो जाएगा वन सिक्सटी। अब यहाँ तो हम डिवीज़न कर नहीं पाएँगे तो इसलिए हम डिवीज़न करेंगे इधर बगल में, ठीक है, वन सिक्सटी यहाँ पे राइट कर देंगे। मान लीजिए ये ऐसा है। अभी 17 का टेबल हम कितनी बार पढ़ सकते हैं, देखो 17 नाइन जा 153, 17 टेन जा 170, तो 17 नाइन जा ले जा सकते हैं हम इसको 153। सब्ट्रैक्शन करेंगे 10 माइनस थ्री कितना हो जाएगा 7, डेसिमल लगा हुआ है जीरो बढ़ जाएगा 70 हो जाएगा। इसे चाहे तो हम हटा सकते हैं, इसकी जरूरत नहीं है। अब देखो 17 का टेबल पढ़ेंगे तो 17 फाइव जा 85 ज्यादा हो जाएगा तो 17 फोर जा ले जाएँगे, 17 फोर जा 68, रिमेनिंग हो जाएगा 2, डेसिमल की वजह से 20 हो जाएगा, 17 वन जा 17, फिर यहाँ पर बचेगा 10 minus seven three, one minus one zero, तो उसको राइट नहीं करेंगे। अब यहाँ पर देखो डेसिमल की वजह से जीरो बढ़ा देंगे 30 हो जाएगा, अगेन 17 वन जा ले जाएँगे तो 17 वन जा 17, रिमेनिंग हो जाएगा 13, डेसिमल की वजह से 130 हो जाएगा। तो यहाँ पर देखो अब ये 130 है तो 17 का टेबल 7 टाइम्स पढ़ेंगे तो 17 सेवन जा 119 होगा, कितना होगा 119 होगा। तो 10 minus nine one and two minus one one, तो ये हो जाएगा हमारे पास 11, डेसिमल की वजह से जीरो बढ़ेगा तो ये हो जाएगा 110। अब 17 का टेबल जो है वो हम 6 टाइम पढ़ सकते हैं, 17 सिक्स जा 102, 10 माइनस टू एट हो जाएगा हमारे पास, बाकी ये सब जीरो जीरो हो जाएँगे, डेसिमल की वजह से जीरो लगाएँगे तो 80 हो जाएगा। 17 फोर जा 68, तो 10 minus eight two and seven minus six one, decimal की वजह से जीरो बढ़ाएँगे तो 120 हो जाएगा, दिखाई दे रहा है ना, हाँ 120 हो जाएगा। तो अभी के लिए क्या करेंगे, इसको हम 17 का टेबल फिर से पढ़ेंगे, 17 सेवन जा 119, 17 सेवन जा 119, ठीक है। अब यहाँ पर देखो, देखो जीरो टू से कर ही लेगा 10 और 10 माइनस नाइन वन, बाकी सब जीरो जीरो हो जाएँगे। तो जिस स्टेप पे आपका रिमाइंडर डिविडेंड के इक्वल आ जाता है, मीन्स ये वाला डिजिट 1 इस वाले डिजिट 1 के इक्वल आ जाता है, तो आप समझ जाइए इसके बाद के जो डेसिमल एक्सपेंशन होंगे वो रिपीट करेंगे। तो आपको यही देखना है कि डिविडेंड आपका वापस आ रहा है कि नहीं, यानी कि जैसे आपको 1 में 17 से डिवीजन करना था तो रिमाइंडर में भी वापस आपको 1 मिल रहा है, तो यहाँ से डिजिट क्या करेंगे, रिपीट करेंगे। तो ये हमारा हो जाएगा डेसिमल एक्सपेंशन वन अपान सेवनटीन का। क्या क्या हो गया देखो, zero five double eight two three five two nine four one one seven six four seven, okay. अब ये है कितने, one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen. तो इसका डेसिमल एक्सपेंशन ये है हमारा, और जो नंबर ऑफ डिजिट्स है इन रिपीटिंग ब्लॉक वो है 16। तो आंसर कैसे राइट करेंगे, देखो आंसर हम ऐसे राइट कर सकते हैं, So one upon seventeen is equal to zero point zero five double eight two three five two nine four double one seven six four seven. एक बार मैं डिजिट्स को मिला लेता हूँ। Zero five double eight two three five two nine four double one seven six four seven. तो ये हमारे डेसिमल एक्सपेंशन होंगे और जो डिजिट रिपीट करेगी वो यहाँ से ले करके यहाँ तक करेगी, ठीक है। यहाँ पर हम ऐसे जो है डॉट डॉट लगा सकते हैं कि ये इस प्रकार से आगे बढ़ेगी। तो ये हमारे अपर बार हो जाएंगे। अपर बार का मतलब होता है कि डिजिट्स, इतना डिजिट जो है वो रिपीट कर रही है। तो नंबर ऑफ डिजिट कितने हैं? नंबर ऑफ डिजिट 16 है। तो यहाँ पर आंसर लिखेंगे दस the number of digits in the repeating block is 16। तो आपका आंसर क्या हो गया? दस the number of digits in the repeating block is 16। तो ये हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हो गया। आप चाहो तो इसे राइट डाउन कर लो या फिर video को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लो।
तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि video आपको कैसा लगा। video अगर जरा भी पसंद आया है तो video को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले video में अगले क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए थैंक यू क्लास।